Most Awaited Film KGF Chapter 2 का टीजर कल 7 जन्वरी को 9 बच कर 29 मिनट पर रिलीज कर दिया गया है बड़ी बात तो ये है कि इस टीजर को अभिनेता यश के जन दिन 8 जन्वरी को लॉंच किया जाना था पर फैंस की बेस अबरी को देखते हुए इसका टीजर एक दिन पहले ही लॉंच कर दिया गया जिसमें अभिनेता यश, रवीना टंडन और संजदत जैसे कलाकारों की एक जबरदस्त जलक देखने को मिली है और तभी से इस फिल्म को लेकर दर्शकों के मन में और भी ज्यादा क्रेस बढ़ गया है लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको इस फिल्म के बारे में नहीं बलकि इस फिल्म में जल्द ही नजर आने वाले चुनिंदा कलाकारों और उनके रियल लाइफ पार्टनर से रूबरू कराने वाले हैं जिनके लविंग पार्टनर के बारे में शायद ही आपको पता होगा चलिए तयार हो जाए इनके रियल लाइफ पार्टनर से रूबरू होने के लिए पर इससे पहले most awaited film के लिए एक लाइक तो बनता है इस लिस्ट में सबसे पहले अभिनेता राम चरन राजू के बारे में बात करते हैं जो कि KGF चेप्टर वन में गरुडा का नकारात्मक करदार निभाते हुए नजर आये थे और इस बार भी ये एक खलनायक के करदार में नजर आएंगे लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेता के रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो इन्होंने अपने अमाता पिता द्वारा पसंद की गई लड़की से कुछ सालों पहले शादी की थी और आज उनी के साथ काफी खुशाल जिंदगी बिता रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकी पतनी पेशे से टीचर हैं जो लाइम लाइट से कोसो दूर रहना पसंद करती हैं इस फिल्म में लीट आक्टरस के तौर पर पहले की तरह अभिनेतरी श्री निधी नजर आने वाली हैं जिनका किरदार रोकी की प्रेमिका का होगा लेकिन अगर बात करें इस खुबसूरत अभिनेतरी के रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो आपको बता दें कि इन्होंने अभी तक किसी से शादी नहीं की है और ना ही अभी तक इनका किसी के साथ नाम चुड़ा है फिलहाल ये अभी सिंगल है और अपने करियर पर फोकस करने में लगी है इस फिल्म में सेकंड लीड अक्टरिस के तौर पर साउथ अक्टरिस सोनू नजर आएंगी जिनका किरदार वाकई फिल्म में काफी इंटरस्टिंग होने वाला है लेकिन अगर बात करें इस ब्यूटिफुल अक्टरिस के रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो इनके पार्टनर का नाम मनोज कुमार है जिन से इन्होंने साल 2010 में शादी की थी और आज शादी के 10 सालों बाद भी दोनों एक दूसरे के साथ काफी खुशाल जीवन बिता रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनके पती पेशे से बिजनसमेन हैं और इस फिल्ड में काफी नामी है इस फिल्म में बॉलिवुट की मस्ट मस्ट गर्ल रवीना टंडन भी नजर आने वाली हैं जो कि फिल्म में रमिका सेन का करदार निभाते हुए दिखाई देंगी दर्शक तो इन्हें इस फिल्म में देखने के लिए काफी जादा एक्साइट हो उठे हैं लेकिन अगर बात करें इनके पती के बारे में तो इनके पती का नाम अनिल थदानी है जिनसे इन्होंने साल 2004 में शादी की थी और इस शादी से इन्हें दो बच्चे भी हैं जिनमें बेटी का नाम रशा और बेटे का नाम रंबीर है आपको बता दे कि इनके पती एक फिल्म डिस्ट्रिब्यूटर है और फिल्म सिटी का जाना माना नाम है इसके साथ ये Symphony Capital Partners Company के चेर परसन है इस फिल्म में खुंखार विलेन अधीरा का किरदार कोई और नहीं बलकि हमारे बॉलिवुट के संजु बाबा निभाते हुए नजर आएंगे लेकिन अगर बात करें इनकी रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो इनकी पत्नी का नाम मानिता दथ है जिनसे इन्होंने साल 2008 में लव मैरिज की है और इनके दो बच्चे भी हैं आपको बता दें कि मानिता एक बिजनस विमन है और साथ ही ये संजदत फिल्म प्रोडक्शन कमपनी की सीओ भी है वहीं आपको बताते चले कि मानिता से शादी करने से पहले भी इन्होंने दो शादियां की थी पहली शादी इन्होंने अभिनेतरी रिचा शर्मा से की थी जिनसे इन्हें एक बेटी भी है जिनका नाम त्रशाला दथ है पर शादी के कुछ सालों बाद ही बीमारी के चलते उनकी मृत्ति हो गई थी जिसके बाद इन्होंने रिया पल्लाई से शादी कर ली पर दो साल बार दोनों अलग हो गए यही तो है वो अभिनेता जिन्होंने केजी फचेटर वन में धमाल मचा दिया था और एक बार फिर से दर्शकों का फुल एंटेटेन्मेंट करते हुए नजर आने वाले हैं लेकिन अगर बात करें इस दमदार एक्टर की रियल लाइफ पार्टनर के बारे में तो इनकी पतनी का नाम राधिका पंडित है जिनसे इन्होंने साल 2016 में शादी की है और आज भी दोनों एक दूसरे के साथ हैं इस शादी से आज इनके दो बच्चे भी हैं जिनमें बेट लव स्टोरी जैसी कई देलगू फिल्मों में काम किया है तो दोस्तों आप केजी एफ चैप्टर टू मूवी को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी साओधन बॉलिवोड से जुड़ी ऐसी इंट इंटरस्टिंग बातों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले